अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक करें और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें साथ ही बैल आइकन पर प्रेंस करें ताकि प्रेगनेंसी से जुड़ी हर जानकारी के लिए आपको नौटिफिकेशन मिल सके तो चलिए फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक है कि प्रेगनेंसी में क्या खाना चाहिए प्रेगनेंसी के दोरान प्रेगनेंट लेडी को अपने साथ साथ गर्फ में पल रहे शिशू का भी पिशेज ध्यान रखना पड़ता है ऐसी इस्तिती में आप जो कुछ भी खाती है उसका पूरा असर आपके बच्चे पर पड़ता है हर मा चाहती है कि उसका होने वाला बच्चा सुन्दर होने के साथ साथ एकदम हैल्दी हो तो फ्रेगनेंसी में क्या खाना चाहिए जिससे बेबी स्वस्त पैदा हो फ्रेगनेंसी में आपको विसेश रूप से प्रोटीन युक्त चीजें अपनी डाइट में शामिल अवश्य करनी चाहिए इसमें दाल है अंकुरित अनाज है दूद और दूद से बनी हुई चीजें है जो अपनी डेली डाइट में शामिल अवश्य करनी चाहिए ताकि इनके सेवन से आपके घर्व में पल रहे शिशू का बिकास अच्छा हो सके और प्रेग्नेंसी के दौरान शरीर में प्रोटीन की अपूरती होती रहे Frens pregnancy में आप टेली हारी पत्तेदार सब्सियों का सेवन ज़रूर करें फ्रेंट्स प्रेगनेंसी के दोरान आपको अंकुरित अनाज का सेवन भी जरूर करना चाहिए और फ्रेंट्स प्रेगनेंसी में अगर आप चाहती हैं कि आपका होने वाला बच्चा एकदम स्वास्त हो तो आपको फल है जूस और सलात को भी अपनी डेली डाइट में जरूर शामिल करें आप जूस पियें और फल भी खाएं इससे आपका बच्चा एक तम भेल्दी होगा फ्रेंट्स प्रेगनेंसी में आपको पानी भी भरपूर मात्रा में पीना चाहिए लेकिन ध्यान रहें फ्रेंट्स आपको एक साथ पानी नहीं पीना चाहिए दिन भर में कम से कम साथ से आठ गिलास पानी अवश्य पियें और जब भी आप पानी पियें तो ध्यान रखें कि पानी बैट कर ही पियें आराम से पियें फ्रेंट्स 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 के दौरान शरीर को स्वस्तवा मन को सांत रखने के लिए जो आपको आराम दायक लगे वह योगा या ब्यायाम जरूर करें इससे pregnancy के दोरान तनाव या stress कम होता है तो आप डेली, योगा, हलका-फुलका योगा या भ्यायाम जरूर करें Friends, pregnancy में एक healthy बच्चे के लिए दूद बेहत जरूरी होता है इसलिए दूद को pregnancy के दोरान डेली पीने से शिशों की हड्डियों मजबूत होती है इसलिए आपको डेली दूद का शिवन अवश्य करना चाहिए जिससे कि आपका बच्चा एकदम healthy और सुन्दर पैदा हो तो Friends, ये कुछ tips थे जो आपको pregnancy के दोरान इनका ट्राय जरूर करना चाहिए जिससे कि आप और आपका होने वाला बच्चा दोनों स्वस्त रहें तो Friends, उमीद करती हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को subscribe जरूर करें अगर आपको pregnancy से जोड़ी कोई भी जानकारी चाहिए तो comment में हमें जरूर बताएं Thank you so much